हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे। और देखिए, आज हमने पनीर पकोड़े बनाए हैं, बहुत ही टेस्टी और क्रंची और बहुत ही लाजवाब है। एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और पनीर के पकौड़े तो हर कोई के फेवरेट होता है और अच्छा भी लगता है। एक बार बहुत इजी रेसिपी है, आप लोग ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा और बनाइएगा और खाइएगा, एंजॉय कीजिएगा। प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छा बनता है और बहुत ही टेस्टी होता है और घर के हेल्दी भी होता है और फ्रेश होता है, इसीलिए आप लोग इसको ज़रूर बनाइएगा। बच्चों को, बड़ों को, सबको पसंद आने वाला ये पनीर पकौड़ा बहुत ही टेस्टी बनता है और इतना इजी फुल बन जाता है ना, क्योंकि बाज़ार में ये बहुत ही महँगा मिलता है। इसके लिए हमने ये डेढ़ सौ ग्राम बेसन लिया है, दो सौ ग्राम पनीर के लिए, और इसमें स्वाद अनुसार नमक और इसमें हम थोड़ा सा अदरक लहसुन और ये लाल मिर्च का पेस्ट डाला है और ये लाल मिर्च पाउडर भी हमने दो चम्मच डाला है थोड़ा सा चटपटा के लिए। और ये हल्दी पाउडर है और इसमें हम एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच हम ये गरम मसाला भी डालेंगे और ये थोड़ी सी क्रश करके हमने अजवाइन डाला है। और इसमें ये धनिया पत्ता और एक प्याज छोटे छोटे कट करके रखा है और दो चार हरी मिर्च कट करके रखा और इसको अच्छे तरह से एक साथ पानी नहीं डालेंगे, घोल को बिल्कुल हमें पतला नहीं करना है, मीडियम घोल रखना है, एकदम गाढ़ा है, क्योंकि पनीर पकौड़ा है, कोई आलू प्याज का पकौड़ा नहीं है। इसमें घोल बेसन का एकदम सा ठीक होना चाहिए। अगर आपका घोल ठीक नहीं हुआ ना तो आपका पनीर जल जाएगा और ये हो जाएगा। और इसमें हम बाद में एक चम्मच थोड़ा सा सरसों ऑयल डालें, गरम ऑयल। आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हैं ना, वो आप एक चम्मच डाल सकते हैं। उससे क्या होता है कि क्रंची बनता है। ज़रूर डालिएगा एक बड़े चम्मच से और डाल के इसको अच्छे तरह से फेंट के और थोड़ा देर के लिए ढक के रेस्ट करने के लिए रख दीजिए। तब तक हम ये 200 ग्राम पनीर लिए हैं, इसको पीसेस में कट कर देंगे। हम इसको दो भाग में कट करके और पतले पतले लंबे लंबे ही कीजिएगा, क्योंकि पकौड़ा का है, थोड़ा तो दिखना चाहिए, लंबे लंबे शेप में अच्छा लगता है देखने में और खाने में भी। ये सब्जी का नहीं है, इसीलिए थोड़ा सा पतले पतले लंबे लंबे में कट कीजिएगा। और ये देखिए हम स्लाइसेस में और हम इसको पूरा कट करके रख देंगे और तब तक हमारा बेसन भी ये और रेस्ट हो रहा है। और बेसन को बिल्कुल आप लोग पतला नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपके पनीर पकौड़ा जो है ना, पनीर जल जाएगा और बेसन एकदम से दिखेगा नहीं। और ये देखिए हमने ढक के रखा था, बेसन हमारा सेट हो गया है।
अब इसमें जो पनीर हमने कट करके रखा है ना, वो सब हम एक बार इसको चला के और सब एक साथ ही डाल देंगे। और कोई ज़रूरी नहीं है हाथ लगाने के लिए भी, क्योंकि आप चम्मच से भी, स्पून से भी अच्छे तरह से बेसन में लपेट के और कढ़ाई में डाल सकते हैं। और जब तक ये बेसन हमारा ये डाल, उससे पहले हमने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। और आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हैं आप रख दीजिएगा। हमें तो सरसों तेल का ही पकौड़ा पसंद है, इसीलिए हमारे घर में तो हम सरसों तेल का ही बनाते हैं। अगर आप लोगों को रिफाइन का पसंद है तो आप रिफाइन में भी बना सकते हैं। और तो यह देखिए, ये दोनों साइड उलट पुलट करके और हल्के मीडियम फ्लेम है गैस का, और अच्छे तरह से एकदम बढ़िया से एकदम कवर कर दीजिएगा पनीर को। बेसन से नहीं, स्पून से होगा तो हाथ से अच्छे तरह से कवर करके और आप तेल में डालते जाइए। और गैस का फ्लेम मीडियम होना चाहिए, जब तक कि सिर्फ इसमें तो पनीर को पकने की कोई आवश्यकता नहीं है, ओनली हमारा बेसन अच्छे से पक जाए, इसीलिए मीडियम फ्लेम गैस होना चाहिए। और बढ़िया से उलट पुलट करके अच्छे तरह से क्रंची फ्राई कीजिए और टेस्टी एक चटनी के साथ आप ट्राई कीजिए। कोई भी चटनी, आप ग्रीन चटनी, लाल चटनी, कोई भी चटनी बनाइए और स्वाद लीजिए, मज़े लीजिए, मज़े लेके खाइए। गर्मी के दिन में हल्के फुल्के पकौड़े तो अच्छे ही लगते हैं, पर फिर भी बहुत ही अच्छा बनता है और ये टेस्टी। देखिए हमारा फ्राई हो गया, हमने एक प्लेट में सर्व कर दिया। और हमने इमली की चटनी बनाया है, लाल वाली थोड़ी सी। और बस बच्चों को तो बिना चटनी के भी पसंद आता है, पर बड़ों के लिए एक चटनी ज़रूरी है। कोई भी आप चटनी बना लीजिए। और ये देखिए हम आपको ऐसे करके दिखा रहे कि कितनी क्रंची फ्राई होता है ना, उसके बाद इतना अच्छा लगता है कि पूछिए मत। ये हमने इमली का चटनी रखा है और 200 ग्राम में कम से कम चौदह चौदह पीसेस हुआ है, फोर्टीन पीसेस पनीर पकौड़े। दो दो पीस तो आराम से मिल जाएगा। आप लोग ज़रूर एक बार खाइए और ट्राई कीजिए और प्लीज़ पूरा वीडियो देखिए और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much आप लोगों को कि आप लोग सपोर्ट करते हैं प्लीज़। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा पनीर पकौड़ा आपका कैसा बना, ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा बना आपका पनीर पकौड़ा। और अच्छे तरह से वीडियो देख के फॉलो कीजिएगा और बनाइएगा और खाइएगा, एंजॉय कीजिए
अपने परिवार के साथ। और हैप्पी रहिए, स्वस्थ रहिए, खुशहाल रहिए। और प्लीज़ आप लोग मेरा वीडियो देखते रहिए और हमारे चैनल को फॉलो करते रहिए, लाइक सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you so much आप सभी लोगों को। और एक बार आप लोग ये पनीर पकौड़ा ज़रूर बनाइएगा। और ये देखिए हम तोड़ को आपको दिखाए थे कि पनीर एकदम अच्छे तरह से उसमें दिख रहा था। और देखिए thank you so much.